नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ प्रेगनेंसी के दौरान गन्ने के जूस पीने के बारे में। तो बहुत सारे महिलाओं के दिमाग में यह सवाल ज़रूर रहता है कि क्या हम प्रेगनेंसी के दौरान गन्ने का जूस पी सकते हैं और इससे हमारे बच्चे को कोई नुकसान तो नहीं पहुंचेगा और गन्ने का जूस पीने से हमें क्या-क्या फ़ायदा मिलेगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम जानेंगे प्रेगनेंसी के दौरान गन्ने का जूस पीना चाहिए या फिर नहीं। तो आप प्रेगनेंसी के दौरान गन्ने का जूस पी सकती हैं क्योंकि गन्ने के जूस से आपको प्रोटीन, आयरन, मिनरल्स और फोलिक एसिड जैसे ज़रूरी पोषक तत्व मिल जाते हैं जो कि आपकी प्रेगनेंसी के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। प्रेगनेंसी के दौरान बहुत सारी परेशानी होती है, जैसे कि मॉर्निंग सिकनेस की परेशानी होती है और शरीर में कमजोरी की परेशानी हो जाती है, तो गन्ने का जूस पीने से यह परेशानी भी ख़त्म होती है। तो दोस्तों, जितने भी रिसर्च हुए हैं, जितने भी फैक्ट हैं, इसके आधार पर कहा जा सकता है कि प्रेगनेंसी के दौरान गन्ने का जूस पीना बिल्कुल सुरक्षित है और आप पी सकती हैं। लेकिन एक बात का ध्यान रखिए, यदि आपको डायबिटीज़ है यानी कि मधुमेह है तो आप अपने डॉक्टर से बात करें, उसके बाद ही गन्ने का जूस पिएं, ठीक है। तो चलिए अब जानते हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान गन्ने का जूस पीने से आपको क्या-क्या फ़ायदा मिल जाता है। तो देखिए, सबसे पहला फ़ायदा होता है आपके इम्यून सिस्टम के लिए, यानी कि यदि आप गन्ने का जूस पीती हैं तो इससे आपकी रोग प्रतिरक्षा प्रणाली मजबूत बनती है। गन्ने के जूस में आपको कैल्शियम, मैग्नीशियम और आयरन मिल जाता है जो कि आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली को बूस्ट करता है, यानी कि आपका इम्यून सिस्टम मजबूत बनाता है। दोस्तों, दूसरा फायदा है आपके मेटाबॉलिज्म के लिए, मतलब ये कि यदि आप गन्ने का जूस पीते हैं तो इससे आपका मेटाबॉलिज्म काफ़ी अच्छा होता है। दोस्तों, रिसर्च में पाया गया है गन्ने के रस में मौजूद पॉलीफिनॉल्स आपके चयापचय को बढ़ाने में मदद करता है, यानी कि इससे आपका ब्लड सर्कुलेशन अच्छा रहता है, आपके शरीर का तापमान नियंत्रित रहता है। इसके अलावा आपके सांस लेने की प्रक्रिया भी अच्छी होती है। इसके अलावा गन्ने का जूस पीने से आपका पेट अच्छा रहता है, यानी कि आपका पाचन भी अच्छा रहता है। दोस्तों, प्रेगनेंसी के दौरान नॉर्मली कब्ज की समस्या हो जाती है, तो यदि आप गन्ने का जूस पियेंगे तो इससे आपका पेट अच्छा रहता है, आपको कब्ज की समस्या नहीं होती है, क्योंकि गन्ने के जूस में पोटेशियम मौजूद होता है जो कि आपको कब्ज से आराम दिलाने में मदद करता है। इसके अलावा इसमें और भी बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं जो कि आपके पाचन की क्षमता को बढ़ाने में मदद करते हैं। इसके अलावा यह आपके मॉर्निंग सिकनेस को कम करता है। दोस्तों, प्रेगनेंसी के दौरान नॉर्मली आपको मॉर्निंग सिकनेस की प्रॉब्लम हो सकती है और मॉर्निंग सिकनेस में आपको उल्टी आना, जी मिचलाना, जी घबराना, कमजोरी महसूस होना, थकान महसूस होना हो सकता है। तो यदि आप गन्ने का जूस पीते हैं तो आपको इन सभी समस्याओं से राहत मिलती है। और ऐसा माना जाता है यदि आप गन्ने के जूस में अदरक मिलाकर पीते हैं तो आपको मॉर्निंग सिकनेस से बहुत जल्दी राहत मिल जाती है। इसके बाद जो नेक्स्ट फ़ायदा है वो है एनर्जी बूस्टर। दोस्तों, यदि आप गन्ने का जूस पीती हैं तो इससे आपको बहुत सारी एनर्जी मिलती है। आपको पता ही होगा कि प्रेगनेंसी के दौरान नॉर्मली आप बहुत ज़्यादा कमज़ोर महसूस करती हैं, बहुत ज़्यादा आपको थकावट सी महसूस होती है। तो यदि आप गन्ने का जूस पीते हैं तो आपको एकदम से ही एनर्जी मिल जाती है, क्योंकि माना जाता है जिन चीज़ों में ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट होता है वो चीज़ें आपकी एनर्जी को जल्दी बढ़ा देते हैं। तो आप चाहते हैं यदि आपके शरीर में एनर्जी का स्तर सही बना रहे तो आप गन्ने का जूस पी सकती हैं। इसके अलावा जो नेक्स्ट फ़ायदा है वो है बवासीर की समस्या में।
दोस्तों, नॉर्मली प्रेगनेंसी की तीसरी तिमाही में बवासीर की समस्या हो सकती है। इस प्रॉब्लम से बचने में भी गन्ने का रस आपका मदद कर सकता है। दोस्तों, एक रिसर्च में यह बात सामने आई है कि गन्ने का जूस पीने से बवासीर को ठीक किया जा सकता है। तो यदि आप प्रेग्नेंट हैं और आपको बवासीर की प्रॉब्लम हो गई है तो यदि आप गन्ने का जूस पियेंगी तो आप इस समस्या से बच सकती हैं। दोस्तों, इसके अलावा गन्ने का जूस पीने से आप बहुत सारे इन्फेक्शन से बच सकते हैं, क्योंकि गन्ने का जूस एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है, जिससे कि आपको बैक्टीरियल, फंगल और वायरल इन्फेक्शन जल्दी से नहीं होता। इसके अलावा गन्ने का जूस पीने से आपका लीवर भी अच्छे से काम करता है। तो इसके अलावा प्रेगनेंसी के दौरान एक इन्फेक्शन जिसे कि यूटीआई बोलते हैं, यूरिन ट्रैक्ट इन्फेक्शन, ये बहुत ही नॉर्मल है, बहुत सारी महिलाओं को यह परेशानी हो जाती है। तो यदि आप गन्ने का जूस पीते हैं तो इससे आपको यूटीआई की समस्या से भी आराम मिल सकता है। इसके अलावा गन्ने का जूस पीने से आपके चेहरे पे चमक आती है। दोस्तों, गन्ने के जूस में राइबोफ्लेविन होता है, जो कि आपकी त्वचा के लिए यानी कि आपकी स्किन के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। इसमें मौजूद विटामिन बी आपके बाल को घना और लंबा भी बनाता है और आपकी स्किन में चमक लाता है। इसके अलावा गन्ने का जूस आपके दांतों के लिए भी अच्छा है, क्योंकि गन्ने का जूस में कैल्शियम और मैग्नीशियम होता है, जो कि आपके दांतों को स्वस्थ बनाता है और मजबूत बनाता है। तो ये थे गन्ने के जूस के फ़ायदे। बाकी गन्ने का जूस पीते समय आपको कुछ ध्यान रखना चाहिए, जैसे कि आपको ऐसी जगह पे गन्ने का जूस पीना चाहिए जो कि बिल्कुल साफ़ सुथरे तरीके से गन्ने का जूस बनाते हो। जहाँ पे गंदगी है वहाँ पे आप बिल्कुल भी गन्ने का जूस ना पिएं, नहीं तो इससे आपको फूड पॉइजनिंग या फिर पेट का इन्फेक्शन हो सकता है। इसके अलावा दोस्तों देखिए, गन्ने के जूस में बहुत ज़्यादा शुगर होता है, तो आपको गन्ने का जूस लिमिट मात्रा में ही पीना है, मतलब कि आप एक गिलास से ज़्यादा गन्ने का जूस ना पिएं। इसके अलावा यदि आपको गन्ने का जूस पीने का बहुत ज़्यादा मन करता है, आप चाहते हैं कि मैं डेली पीऊँ, तो आप इस बारे में अपने डॉक्टर से बात कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इतना ही। बाकी गर्मी का मौसम है, गन्ने का जूस आपको जगह जगह मिल जाएगा, तो गन्ने का जूस गर्मी में ज़रूर पीजिए और ध्यान रखिए कि ज़्यादा ठंडा जूस ना पिए, नहीं तो फिर आपको सर्दी जुकाम की समस्या हो सकती है, क्योंकि गन्ने के जूस वाले जो हैं बर्फ़ वगैरह डाल देते हैं ज़्यादा ठंडा करने के लिए, तो वो आपको नुकसान कर सकता है। उस बात का ध्यान रखिए। बाकी आराम से पीजिए और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much, नमस्ते।